शहर में एक तरफ corona का आतंक मचा हुआ है तो वहीं दक्षिण nagpur के कुछ परिसर में पानी की किल्लत साफ देखी जा सकती है। बस्ती के लोग पीने के पानी से वंचित है, लेकिन अफसोस कि ओसीडब्ल्यू का सौतेला व्यवहार लोगों को प्रभावित कर रहा है। जी हां, हम बात करने जा रहे हैं Chandan Nagar, Mahesh colony, PTS quarter परिसर के लोगों की दास्तां सुनते हैं उन्हीं की जुबानी। ओसीडब्ल्यू द्वारा बड़े ही दिनों से 24 बाय 7 पानी की आपूर्ति का वादा किया गया था, लेकिन बीते तीन महीनों से शहर के पीटीएस क्वार्टर, चन्दन नगर, राम मंदिर परिसर, महेश कॉलोनी, इन परिसरों में पानी की किल्लत हो रही है और इस समस्या को लेकर परिसर के नागरिक रेशमबाग स्थित ओसीडब्ल्यू के कार्यालय में कई बार शिकायत करने गए, लेकिन परिसर के लोग जब शिकायत करने जाते हैं तो यहाँ के कर्मचारी परिसर के लोगों की समस्या को नजरअंदाज करते हैं। यहाँ के परिसरों के लोगों द्वारा ऐसी शिकायत परिसर के पार्षद से की गई है, लेकिन पार्षद द्वारा भी इस समस्या को नजरअंदाज किया जा रहा है। ऐसे में पूर्व पार्षद योगेश तिवारी द्वारा रेशमबाग स्थित ओसीडब्ल्यू के कार्यालय में जाकर वहाँ के अधिकारियों से चर्चा की गई।
एक्चुअली कैसा है, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन इन्होंने देने का वादा बहुत सालों से किया हुआ है, लेकिन PTS quarter, Chandan Nagar, Mahesh colony, Ram Mandir परिसर, चन्दन नगर जो, जो परिसर है, पिछले बुद्ध विहार, चन्दन नगर, बुद्ध विहार, ये जो परिसर है, इस परिसर में पिछले तीन महीनों से पानी का इतनी टंचाई है कि पूछिए मत। यानी मुश्किल से पंद्रह से बीस मिनट पानी आता है। पानी आने के बाद यहाँ पे सबसे बड़ा प्रॉब्लम, इनके पास जब हम लोग आते हैं तो इनके जो कर्मचारी है, एक कर्मचारी भी बरोबर इंटरटेनमेंट नहीं करते, और जो कर्मचारी वो साइड पे जाता है, उस साइड पे जहाँ उसकी पहचान है, जहाँ उसके रिश्तेदार है, जहाँ उसका कर्मचारी है, उसी के घर जाके बैठ के उसकी रिपोर्ट लेके आके इनको झूठी रिपोर्ट दे देता है। अभी दो तीन दिन पहले मिस्टर गुजर जो यहाँ के इंचार्ज है, उनसे मेरी बात हुई थी। यहाँ राजू भगत करके जो हमारे एरिया का इंजीनियर है, उससे बात हुई। हम दोनों साथ में एरिया में घूमे, जहाँ बिल्कुल बारीक धार थी, उस धार को भी ये बता रहा है कि छः इंची की धार जैसे पानी आ रहा है, जबकि उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग और राजू भगत से मैंने गुजर से बात कराई। इतना होने के बाद भी पानी की इतनी कंटार है कि आप बता, मैंने बता नहीं सकता हूँ कि पिछले पचास सालों में जितनी टंचाई नहीं हुई उतनी टंचाई अभी पूरे डैम फुल रहने के बाद आज के तारीख में हो रही है। तीसरी बात इसमें ऐसा है कि इनका कहना है कि लोग मीटर में मशीन लगाते हैं, मशीन लगाते हैं तो कर्मचारी, इनके कर्मचारी जाके उसको निकालना चाहिए। कोई उसमें बीच में आता है तो उसके एफ आई आर करो। इनके काम ओ सी डब्ल्यू में काम करने वाला कर्मचारी ही मेरे क्वार्टर में, पीटीएस क्वार्टर में मशीन लगाता है, और एक नहीं चार चार मशीन उसके घर में लगी है। इन्होंने जो गुजर करके इंजीनियर है, सॉरी अपना राजू भगत करके जो इंजीनियर है, उसने उसकी फोटो लाया और आज तक कार्रवाई नहीं उस पर, जबकि तुम्हारा कर्मचारी काम कर रहा है और उसकी कार्रवाई करना तुम्हारा काम है। तुम्हारे घर का कर्मचारी जब पानी छोड़ रहा है तो उस पर तुम पहले कार्रवाई करो। एक आदमी पे कार्रवाई करने को इन लोग तैयार नहीं है।
बीते तीन महीनों से परिसरवासी पानी की किल्लत से परेशान है। जल्द से जल्द पानी की समस्या को हल नहीं किया जाता है तो आंदोलन की चेतावनी भी पूर्व पार्षद योगेश तिवारी द्वारा दी गई है। कैमरा पर्सन माइकल रामपुरे के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट, BCN news nagpur.